AHAMADNAGAR KA KILLA। यह नेहरू जी का एक संस्मरण है और इसे लिखा गया है 13 अप्रैल 1944 में। नेहरू जी कहते हैं कि उनकी जेल की यह यात्रा उन्होंने 9वीं बार की थी। जब उन्हें जेल में आए हुए 20 महीने से भी अधिक समय हो चुका था और जब वह जेल में आए थे तो अंधियारे आकाश में झिलमिलाते दूज के चांद ने उनका स्वागत किया था। यानी कि द्वितीय तिथि होती है, दूज तिथि होती है, उसमें वह जेल में आए थे और उस वक्त चांद खिला हुआ था। यानी कि दो पक्ष होते हैं एक महीने में, जिसमें एक शुक्ल पक्ष होता है और एक कृष्ण पक्ष होता है। शुक्ल पक्ष शुरू हो चुका था जब वह जेल में आए थे। तब से हर बार जब नया चांद उगता है तो जैसे मुझे याद दिला जाता है कि मेरे कारावास का एक महीना और बीत गया। नेहरू जी अपने पूरे समय को कैसे काउंट करते थे? चांद से काउंट करते थे। यानी कि जब उन्हें एक महीने का कैसे पता चलता था कि एक नया चांद उगता तो उन्हें पता चल जाता कि वह उन्हें जेल में आए हुए कितना टाइम हो गया है। चांद मेरे बंदी जीवन का स्थायी सहचर रहा है। वह कहते हैं कि जो उनका जेल का जीवन था उसमें स्थायी रूप से चांद उनके साथ रहता था। वही मुझे इस बात की याद दिलाता है कि अंधेरे के बाद उजाला होता है। वह आशा की बात कर रहे हैं कि जो भी अंधेरा आता है उसके बाद उजाला जरूर आता है। दूसरी जेलों की तरह अहमदनगर के किले में भी मैंने बागबानी करना शुरू कर दिया। बागबानी यानी गार्डनिंग। मैं रोज़ कई घंटे तपती धूप में भी फूलों के लिए क्यारियां बनाने में बिताने लगा। मिट्टी बहुत ख़राब थी, पथरीली, पुराने मलबे और अवशेषों से भरी हुई थी। वहाँ की जेल की मिट्टी बड़ी पत्थरों वाली थी, बहुत ज़्यादा मलबा था, पुराना सामान उसमें अवशेष भी भरे हुए थे, यानी बचे हुए कुछ सामान उसमें मिलते थे। क्यों मिलता था पत्थर और मलबा? क्योंकि यह इतिहास स्थल है, इसलिए अतीत में इसने कई युद्ध और राजमहलों की दुर्संधियाँ भी देखी हैं। राजमहलों के कई युद्ध और दुर्भिसंधियाँ होती हैं, कुचक्र, जैसे षड्यंत्र वगैरह किए जाते थे पहले टाइम में, वह सब इस जेल ने देखे थे, इस अहमदनगर के किले ने देखे थे, यह नेहरू जी बताते हैं। यहाँ का इतिहास बहुत पुराना नहीं है। घटनाओं की दृष्टि से इसकी कोई विशेष अहमियत भी नहीं है।
क्योंकि इसमें इतनी घटनाएं भी घटित नहीं हुई हैं, इसलिए इसकी कोई विशेष अहमियत भी नहीं हुई है। लेकिन नेहरू जी कहते हैं कि इससे जुड़ी एक घटना आज भी याद हो आती है। यह घटना है चांद बीबी नाम की एक सुंदर महिला के साहस की कहानी। चांद बीबी ने इस किले की रक्षा के लिए अकबर की शाही सेना के विरुद्ध हाथ में तलवार उठाकर अपनी सेना का नेतृत्व किया, पर अंत में उसकी हत्या कर दी गई और उसकी हत्या खुद के ही व्यक्ति के हाथों हुई। जैसा कि बताया गया कि दुर्भिसंधियाँ यानी कुचक्र होते रहते थे राजगद्दी हथियाने के लिए। खुदाई के दौरान हमें ज़मीन की सतह के बहुत नीचे दबे हुए प्राचीन दीवारों के हिस्से और कुछ गुंबदों और इमारतों के ऊपरी हिस्से भी मिले। यानी कि जब वो बागबानी करते थे तो उन्हें खुदाई में मंजिल कुछ इमारतों के ऊपरी हिस्से भी मिलते थे और गुंबद भी मिलते थे। हम बहुत दूर नहीं जा सके क्योंकि ना तो अधिकारियों ने इसकी मंजूरी दी और ना ही उनके पास ऐसे कोई साधन थे जिससे वो काम को शुरू रख सकें। अब मैंने कुदाल छोड़कर हाथ में कलम उठा ली है। वह कहते हैं कुदाल यानी जो मिट्टी खोदने के लिए एक छोटा सा फावड़ा टाइप का होता है उसे कुदाल कहते हैं। तो कहते हैं कि अब मैंने पेन ले लिया था, अब मैंने लिखना शुरू कर दिया था, पर मैं जब तक आज़ाद नहीं हो जाता, कर्म के माध्यम से वर्तमान को अपने अनुभव का हिस्सा नहीं बना लेता। वे कहते हैं कि मैं काम करना चाहता था और अनुभव लेना चाहता था, मैं उसके बारे में कुछ नहीं लिख सकता। जब तक मैं कोई काम करना ना सीख लूँ, वह कहते हैं कि मैं उसके बारे में कुछ नहीं लिख सकता। न ही पैगंबर की भूमिका अख्तियार कर मैं फ़िलहाल भविष्य के बारे में लिख सकता हूँ। कहते हैं कि मुझे अपने भविष्य का भी कुछ पता नहीं है जिसके बारे में मैं कुछ लिख सकूँ। बचा रहता है अतीत, यानी कि मेरे पास लिखने के लिए केवल अतीत यानी पुरानी बातें हैं, पर मैं उसके बारे में भी किसी इतिहासकार या विद्वान की तरह विद्वतापूर्ण शैली में नहीं लिख सकता। नेहरू जी कहते हैं कि मैं इतना विद्वान नहीं हूँ कि पुरानी बातें मैं बहुत अच्छे तरीके से लिख सकूँ। मैं पहले की ही तरह अपने आज के विचारों और क्रियाकलापों के साथ संबंध स्थापित करके ही उसके बारे में कुछ लिख सकता हूँ।
वह कहते हैं कि जैसा मैं हमेशा लिखता रहता हूँ, यानी कि अभी वर्तमान जो समय चल रहा है उसी के बारे में मैं कुछ लिख सकता हूँ। गेटे ने एक बार कहा था कि इस तरह का इतिहास लेखन अतीत के भारी बोझ से एक सीमा तक राहत दिलाता है। गेटे के बारे में वह लिखते हैं कि उन्होंने कहा था कि पुरानी बातें लिखने की बजाय अभी जो चल रहा है, जो क्रियाकलाप हो रहे हैं, उनके बारे में लिखने से हमें अतीत के पुराने बोझ से मुक्ति मिल जाती है। अतीत का दबाव क्या है? दबाव भला हो या बुरा, दोनों तरह अभिभूत करता है। कभी-कभी यह दबाव दम घोटू होता है, खास तौर पर उन लोगों के लिए जिनकी जड़ें बहुत पुरानी सभ्यताओं में होती हैं, मसलन भारत और चीन की सभ्यताएं। नेहरू जी भारत और चीन के बारे में बताते हैं कि किस प्रकार से दोनों देशों की सभ्यता अति प्राचीन है। फिर वह प्रश्न करते हैं, आखिर मेरी विरासत क्या है? मैं किन बातों का उत्तराधिकारी हूँ? क्या उन सब का जिसे मानवता ने दसियों हजारों साल के दौरान हासिल किया? वह कहता है, दस हजार साल के दौरान हमने जो सीखा, क्या मैं उन बातों का उत्तराधिकारी हूँ? उसकी विजयों के उल्लास का, उसकी पराजयों के दुखद यंत्रणा का, मानव के उन हैरत अंगेज साहसिक कार्यों का जिनकी शुरुआत युगों पहले हुई और जो अब भी जारी है और हमें आकर्षित करती है। जब कोई जीतता है तो खुशी होती है और हारता है तो दुख होता है। नेहरू जी कह रहे हैं कि जो विजय के उल्लास थे और पराजय की जो यंत्रणा थी, दुख था, उन सब कार्यों की शुरुआत युगों पहले हुई थी और अभी भी चल रहा है। यानी कि सुख और दुख हमेशा आते जाते रहते हैं। मैं इस सब का वारिस हूँ, यानी मैंने ये सब चीज़ें पहले के समय में देखी हैं, मुझे ये सब वारिस के रूप में प्राप्त हुए हैं। साथ ही उस सब का भी जिसमें पूरी मानव जाति की साझेदारी है। वह कहते हैं कि जो पूरी मानव जाति को मिला है, मैं उन सब का भी वारिस हूँ, यानी प्राप्त करने वाला हूँ। हम भारतवासियों की विरासत में एक खास बात है जो अनोखी नहीं है, क्योंकि कोई व्यक्ति औरों से एकदम अलग नहीं होता। वह कहते हैं कि सभी व्यक्ति समान होते हैं, अलबत्ता एक बात हम लोगों को पर विशेष रूप से लागू होती है, जो हमारे रक्त, मांस और अस्थियों में समाई है। इसी विशेषता से हमारा वर्तमान रूप बना है और हमारा भावी रूप भी बनेगा।
कहते हैं कि कुछ बातें मनुष्यों में जिसमें रक्त, मांस और अस्थियाँ यानी हड्डियाँ होती हैं, उनसे एक मनुष्य का निर्माण होता है और ये यही चीज़ जो है हमारे वर्तमान रूप को बनाती है और हमारे आने वाले रूप का भी निर्माण करती है। इसी विशिष्ट विरासत का विचार, विशिष्ट विरासत यानी विशेष रूप से कोई जब विरासत होती है उसका विचार और वर्तमान पर इसे लागू करने के बाद एक लंबे अरसे से मेरे मन में घर किए है। मैं इसी के बारे में लिखना चाहता हूँ। वे कहते हैं कि जो हमें विरासत मिली है मैं उसके बारे में लिखना चाहता हूँ। विषय की कठिनाई और जटिलता मुझे भयभीत करती है। वह कहते हैं कि इन पर लिखना बहुत ही कठिन है और जटिल है, जटिल यानी मुश्किल है। मुझे लगता है मैं सतही तौर पर इसका स्पर्श ही कर सकता हूँ। और वह कहते हैं कि इतना कठिन विषय मैंने लिखने के लिए चुन लिया है और इसी कारण से मैं केवल इसे ऊपरी तौर पर ही स्पर्श कर सकता हूँ, इसे भीतर तक जा कर के वर्णन इसका नहीं कर सकता हूँ। इस प्रकार से अहमदनगर के किले के बारे में वह लिखते हैं कि किस प्रकार से उन पर अतीत का दबाव बना हुआ है, यानी पुरानी बातें उन्हें इस प्रकार से दम घोटू लग रही हैं।